सबसे बड़ी समस्या जो आप लोग स्वयम पैदा करते हैं इसके creator आप ही हैं समस्या के तैयारी के दोरान पैदा करते हैं कि कई बार आप अपने घर परिवार में तो बता के ही रखते हैं पूरा का पूरा कि आप इस exam की तैयारी कर रहे हैं कई बार ऐसे मौके भी आ जाते हैं कि आपको घर पे रहें के भी तैयारी करना पड़ता है, परिवार के साथ तैयारी कर रहे हैं, आता है मौका, परिवार जाना भी पड़ता है, उनके बीच में भी बैठना पड़ता है, अब आपका तैयारी यहां पे आप कर रहे हैं, सिवि मेशूस हो रहा होगा, कई बार आप अपना ग्यान का इसतर हो सकता है, दिखाते भी हूँ, नहीं करते हैं, अच्छी बात है, ये बात अच्छी है, उन से क्या आप एक्छाएं भी बना लेते हैं आप अपने परिवार के इस अधश्यों से, कि यह आप एक्षा है कि वो आपका रिस्फेक्ट करें, वो आपको थोड़ा सा ये भी नहीं करते हैं आप लोग。 रिस्तों को मेल-जोल नहीं मनाते हैं. इसा तो नहीं होता कि माली जे वो कोई बात कहे रहे हूं अपना दिश्टिकोंड बता रहे हूं तो आपको उनका दिश्टिकोंड आपके दिश्टिकोंड से अलग लग रहा हूं अचा गलत है तो समझा देते हैं आम तोर पे देखो होता क्या है जब आप अपने परिवार के सदस्चों के साथ रहते हैं तो परिवार के सदस्चों के साथ किसी ने किसी रिस्ते में बदे हूए माता-पिता का रिस्ता है भाई का रिस्ता है बहन का रिस्ता है बैवाहिक संबंदेदी हो चुके हैं तो पतनी का रिस्ता है बच्चा भी होता है महिलाए ग्रहणी भी होती है अब मुझे छोटा सा आप हाँ नामे जवाब दे दे ना इसी से आप क्लियर हो जाओगे कि मैं क्या आप लोग को समझाना चाहता है और यह बहुत जलूरी है एक सिविल सर्वेंट के लिए आप तभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट बार बताना से आप मुझे बताओ एक छोटा सा बच्चा है कल के दिन मालों आपका विवा हो गया और एक छोटा सा बच्चा पैदा हो और आप एक अच्पिरेंट हैं तैयारी कर रहे हैं अभी भी तैयारी के प्रक्रिया में है आपको यह भी लाएगा कि आपका पुत्र आपको डिस्टाप कर रहा है यह आपकी पुत्री आपको डिस्टाप कर रहे हैं तैयारी में आपके बाधा पहुंचा रही है आवाज कर रहे हैं यहाँ इतना सोर्सरावर नहीं होना चाहिए एक छोटे बच्चे को काम क्या खेलना वो तो अपना धर्मनी भारा है आपने समय पर धर्मनी भाया उता तो साइद यह दिक्कत नहीं होती टाइम से पड़ लिकाए होता तो आपको आज यह समस्य नहीं होती माता जी क्या अपेक्सा हो गी वो चाहती है कि आप जल्दी सेलेक्ट तो हो जाओ चैनी तो हो जाओ अपनी लाइफ में हो जाओ सेटल्ड हो जाओ यदि आभी वह ही तो जल्दी मैं साधी भी कर दू ताकि मेरी टेंशन खतन हो जाए हासकर बच्चियों के साथ होगा एक certain age के बाद घरवाले pressurize करेंगे आपको क्योंकि social responsibility जो उनके उपर है कि बेटी की साधी भी करनी है आप खुद सोचो आप जिस दिन पिता के दरजे में आओगे माता के दरजे में आओगे तो आपका दरजे में आप भी अपने बच्चे के लिए क्या सोचोगे एक अच्छा मलब बेवारिक तौर पर हम बात कर रहे हैं आपर परिवार करता है समाज भी करता है रिष्टेदार भी करता है तो रिष्टेदार भी तो अपना रिष्टा निभा रहे है ना उनको भी तो यहां पर लागे कड़ा कर रहा हूं कि कौई बैर भाव कर रहे हैं मौसी का जो रिस्ता है वह मौसी उसी रिष्टे को मिभारी है ना आप आप एस्पिरेंट ऑले रिस्ते को हटा क्यों नहीं देते हो कि आप आई आई आप पीछे आप यह इस आप्लेंट हो आप रिस्तों की जोलमोल मत कर दे लो अपनी तैयारी के दोरा टाइम टेकिंग प्रोसेस पे आप इंटर्वुए हो दिहान रखना एक अधिकारी के क्या लच्छन होते हैं विपरीत परिस्थितियों में और अच्छी परिस्थितियों में इन दोनों के गुड़ों को समझना परिस्थितियों विपरीत भी होंगी आपकी तैयारी के दोरान सेलेक्षण नहीं हो रहा忘 हो गया थो अपर मातां पगड़ के बैठ जाओगे का यार मेरे संद्व उपाएगा यही लगों सुन भी नहीं रहे कोई मेरे नीचे बाले मातां पगड़ के बैठ जाओगे कहने का मतलब है आपको हर एक situation में patience रखना पड़े एक leader की quality यही होती है क्यों इतने कम बच्चे select होते हैं क्यों कम लोगों का selection होता क्योंकि leadership की qualities कम लोगों में होती है महाराना प्रताप जी को समझते जानते हैं ना देश के गवरों और उन्होंने विप्रीत परिश्थितियों में भी अपने आपको राजा ही समझा चाहे वो घ्वास की स्वाविमानी विक्तिया ऐसा होता है तो यहीं राजा बनने चाहे हो एक लीडर बनना चाहे हो एक मास्क को करना चाहे कि बड़ी आपकी बातों को लोग सुने आपको माने आपके पास इतनी authority आए तो आपको इस सब चीजे manage करनी आनी चाहिए इनसे आप प्रभावित ना हो कई बार आप इनसे प्रभावित होने लग जाओगे आपको लगेगा कि आरे घर पे तो environment ही नहीं है यहां तो पढ़ने का जब environment नहीं होता एक्षुली घर पे environment नहीं है ऐसी बात नहीं है environment यहां नहीं इसमें इतनी साड़न हो गई इतना कचड़ा भर गया अभी इस class में बैठे हो चारो तरह गंदिगी ही गंदिगी हो चारो तरह भी कुल तो कैसे बैठे होगे माल लो मैंने का मजबूरन बैठना भी है या तो यह दवाएं बैठोगे मास्क लगा किया होगे है न ऐसा हो जाए माल लो आपके साथ तो आप इसी तरीके से बैठे रहोगे मन भी ने लएगा पढ़ाई में तरह तरह की खुस्बूएं आएंगे आपको खुस्बूएं बदबू तो करना क्या पढ़ेगा फिर साब सब्सक्राई कर आइसी आपकी मस्तिस्की इस्तिती है बहुत सारे बिचार इंटर कर चुके आपके मन में एक फॉट निकलता है फिर दूसरा आता है फिर तीसरा आता उससे दस ब्रांचे दोर बन रही है यह नहीं होगा वो नहीं होगा और फिर निगेटिविटी और निगेटिविटी का कच्चदा आपके दिमाग में बैठ चुका है इससे निकलना होता है कई बार घर के सदस्य अच्छे नहीं लगने लग जाएंगे कई बार यह लएंगे मुझे हर बात पर टोकता क्यों है मेरी सुतंता के अधिकार का हनन कर रहा है क्योंकि फंडमेंटर राइक पढ़ चुके होगे UPC के एस्पिरेंट हो सबकुछ अब आपको क्योंकि आपका ब्रेन का इस तरह बढ़ चुका है जब आप एस्पिरेंट नहीं थे तब आप हर तरीके की परितिती से गुजर रहे थे अब आपका इस तरह थोड़ा हर चीज में देश दुनिया थोड़ा बहुत जानने लग गया हो उचल रहा है ग्यान अंदर ही अंदर तो हर चीज से इरिटेट होना चालू जैसे कोई इधा-उदर की बात है अज्ञानी आदमी पता नहीं है लेकिन कुछ भी बोल रहा है पहले नहीं फरक पड़ता था वो तब भी तो था आपके घर का सदश्चित क्योंकि तब आप भी वैस नहीं उसी से रेडी में थे तब आपको फरक आप हां में हां मिलाते रहते थे अब आपको एक लॉजिक डूडने लग जाओगे हर चीज के पिछे लॉजिक डूडने लग जाओगे आप किसी को सही और गलट ठहराना चालू कर दोगे कि मेरा ग्यान ज्यादा बेतर है मुझे ज्यादा पता है इसको कुछ नहीं पता है तो मैं आपनों को एक सलाव बता कि अपने घर की रिष्टों से अपनी तयारी को मत जोड़ देना अपने रिष्टेदारों से और तयारी को नहीं जोड़ देना क्योंकि जब आपनी तयार आप उनसे अपेक्षा, अपने बच्चे से अपेक्षा करने लग जाओगी कि ये सांत रहे, मेरी पढ़ने में मदद करे, अपनी पत्नी से अपेक्षा करने लग जाओगी कि मुझे बस टाइन से खाना बना के दे दे, मुझे सबजी लाने के लिए भी ना बोले, घर में कोई दरवाजा भी बठा रहा है तो मुझे ना कहें कि यह करें एक गिलास पानी भी मुझे लेके यही दे अब अपने माता-पिता से भी यही अपेक्षा करना लग जाओगे हर चीज में कि मुझे देखो काम बता देती हैं कि छत में यह रखा कपड़े सुख गया होंगे उठाला सब कुछ हो रहा होगा आपके चारों तरवेदी घर पे रह रहे होंगे तभी बिद्यार्थी जीवन में एक लच्छण जुड़ा गया था ग्रह त्यागी कि यदि आपको अध्यन करना है तो आपको रिस्तों से उपर उठना पड़ता है घर पे आपको कैसा बियर आपका होगा वो आपको समझना पड़ेगा कि घर वाले आपको किस तरीके से डील करेंगे घर में तिया आप कालग सीधी करके आई एस अधिकारी बनके चलने लग तो कोई नहीं आपको सुनेगा जब आप कल की दिन बन भी जाओगे अधिकारी माल नो मैं कहता हूँ भगवान के रपसे आपको सिलेक्शन भी हो जाएगा तो भी घर में ऐसे ही रहना कि माता जी को माता ही समझना प्रजाना समझने लगना कि अरे मेरे जिले का एक ये करना आपको आना चाहिए नहीं तो पत्नी अधी असांत हो गए पिर आपका सब कुछ हस्ते विस्त हो जाएगा तो पहले घर में जब आप तयारी कर रहे होंगे तो अपने आपको परिवार के अहम हिस्से बनके रहें कि मैं बेटा ही हूँ इनकी अपने आपको बचा के रखेंगे घरेलू बातों से कोई भी घरेलू बात हो रही होगी अब आप मुझे बताओ घर में सम्मौन रहेंगे एक दूसरा को ऐसे चेहरा देखते रहेंगे घर में टॉपिक उठाए जाते हैं बात करने के लिए कभी माताजी को टॉपिक उठाए जाएगा यह दिनकी तविस बहुत कराब है कभी आपस में टॉपिक हो जाएंगे गर में दो बावव मैं उनीको टॉपिक बनाया जाएगा टॉपिक ढूढने परते हैं कि वहां कॉन Current Affairs की क्लास चल रही होती है घर पे बताओ जब घर में सारे topic ख़तम हो जाते हैं तो फिर current टीवी में जो चल रहा होता है उसे topic उठाइ जाता है सीरियल में जो चल रहा होता है वह topic उठाये जाते हैं तो घर में कोई न जोичес कि निकम्मह यह बैठा है आप फिर अपने आपको topic नहीं मान, घर पे रहोगे तो topic उठेंगे, घरेलू topic भी होगे और बाहरी topic भी होगे, समभव ही नहीं है कि घर में रहके topic ना उठें, पहली बात यह सुईकारना है, ठीक है, आपके घर में यह तो नहीं चलता कि वो अमेरिका का किश्टोफर ऐसा है जो बात को नहीं आपके अपको इन सबसे उपर उठके रहना ताकि आपको इन प्रॉब्लम से गतम हो सको आप घर का परिवार का एक हैरह में इससा और दूसरा। बाते हो रही होंगी वहां से अपने आपको अलब कर लेना. हाँ, सबसे बड़ी चीज है, हर चीज में. सुनाओ, ना सुनाओ. ठीक है, ठीक है, और हाँ, हर चीज में अर्गुमेंट करने मत बैठ जाना. तो यह करना है निट्रल रहे हैं उनका यह बहुत बढ़ी बहुत बढ़ी प्रसंसा करने हैं इससे क्या होगा आप बच जाओगे नहीं आप क्रिटिसाइट करने जल जाओगे वो तो पैसे देखे हो गए हो तो यह कर दिए वो तो यह कर दिए इसमें देखो यह कमी यह सुबह टाइम उठती नहीं यह जाडू यह यह गंदा चपन पहन के अंदर गुसा इन सब चीजोसे नहीं आपको पढ़ना जहां पर कोई आपकी कमी बताए गलती मान लो गलती होगे कोसे करोंगा अभी तक खाना नहीं खाया था आपने कोई आभी खाने अभी बस तुरंत अभी खाता हूं दो बाते कोई सुना है तो सुन लेना है वहां पर आर्गुमेंट करने लग गए क्या नहीं मेरा एक्स्प्लेंड करने मत बैठ जाओ जाज़तर लोग इन्ही सब चीजों में फसके यूपी एस्टी के 90% एस्पिरेंट अपना पूरा केरियर खराब कर ले बहुत माइं अपसेट होया मन नहीं लगता फिर पढ़ाई में फिर एक यह लगता मेरा इन्वायरमेंट खराब हो रहे हैं क्योंकि कि उनको relation management आता ही नहीं है, relations इपको कैसे manage करना होता है, जब आप घर में बड़े हो, एक leader जो होता है, उसमें सुनने की छमता होनी चाहिए, उसमें समझने की छमता होनी चाहिए, उसमें reply करने की छमता नहीं होनी चाहिए, problems को सुनने की बाद solution की तरफ उसे भागना चाहिए घर की प्रॉब्लम्स भी प्रॉब्लम्स है उनको यह मत कहो कि मैं जब आई एस बन जाओंगा तब सुल जाओंगा घर में कोई बिमार पड़ा है तो आई एस बनते बनते वो यदि उसको टाइम से आप दवा ना दी गई तब तक वो इस धर्ती से इसलिए आपको पहले यह रिलेशनसिप भी बनाना चालो कि घर में तो टीवी लगी है तो टीवी भी चलेगी कुछ लोग देखेंगे इतना भी नहीं कि टीवी ना चाहिए इतने भी आईडिलिस्टिक कोई नहीं तो आप अपने हिसाब से इन्वाइर्मेंट मत क्रियेट करो जो इन्वाइर्मेंट है उसे सुईकारो और सुईकार करके उसी इन्वाइर्मेंट को समझ गए मेरी बात को यह जरूरी बात यह बाते आपको लग रहा होगा स्लेबस का हिस्सा तो नहीं है पर स्लेबस को पूरा खतम कर देती है फिर स्लेबस नहीं खतम होता यह बात ही आपके दिमाग में सड़ती रहती है सड़ती रहती है सड़न चलती रहती है गंदगी ज़्यादा सड़ चुकती है कि फिर उसे उठाने का मन नहीं करता है आप खुछ सूचे एक जिगह पर कूड़े का धेर पड़ा हो डेली वहीं पर डाल जाते हो डेली तो जब नीचे का कभी निकलेगा तो उसकी बद्बू समझा है कैसी होगी इसने डेली की सफाई करते जाओ और इसका एक तरीका है जब कभी पाव अपने आपको कि मन में बहुत उलजने हैं बहुत प्रशने चल रहे हैं मुझे ये करना है ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा इसका समधान है कैसे समधान है एक दो दिन का उपास सब चीज से किताबों से भी हर एक चीज अपने साथ हुए है कोई समधान नहीं देगा कि आप सोचो कि इसको मैं डिसकस करनूं तो ये समधान देदेगा इसको डिसकस करनूं तो ये समधान सबसे पहले अपने गोल को लिए जिसके लिए आप सबसे लड़ने को तयार हो सबसे पागर पर सबसे पहले उस से लिए तो कि सबसे primary आपको हो इसके वाद अफ़ी problems लिए जो thought दिमार्ट में है मुझे इससे problem, मुझे इससे problem मुझे इससे problem, मुझे इससे problem इससे problem सब को लिखो है, list बना और उन प्रॉब्लम्स का समधान क्या हो सकता उसकी तरब hou और समधान ऐसा होना चाहिए जो आपके एक्जाम की तैयारी तक आपको ले जाने का प्रयास करें बetch를 होना चाहिए आपका उसका उसका वो आपको तैयारी मेश तरमान बो करें तो यह मजबूरर घर में पैसा नहीं है आपको घली में रहके पढ़ना पढ़आ है वापके दिवाग में क्या चल रहा है घर पर तो महौल नहीं है बाहर के पढ़ ले को अब मुझे त्पर से एक चीतल जाओगे तो पहले तो आर्फीतनगी पहले ही चल रही लेकिन लिक्कत क्या ना एक समस्थय बहुत गड़ी चलो एक बहुत बड़ा चीज और क्लीर कर देता हूं और तैसे आपको अच्छे से और क्लीर शाक त्रवव लुए कि घर में क्या हो जाता है जब कि बाहर candle भrd तो गधी बहार रहने पर आपकी जिन्नगी में आ जाते है ठोड़े अभाव के घर वे रहें तो आपको मिल जाती है अब अभाव में दो चीजिया हो सक्षी है पहली क्या है अभाव में बहुत तरह लोग ऐसे हैं कि जो अभाव को अपना पावर बना देते हैं पावर बनाने मुल्द आप उनको इक चीज पता है कि यार अब यह चीज नहीं लेकिन पाणा है मुझे कुछ बड़ाई क्योंकि जो चीज नहीं है यजिन उसको ही कोस्टा रहांगा तो साहिज कुछ नहीं कर पाऊंगा कुछ की अर्othe मैं घर के बाहर वाली बात में आएगे यह च्छाइत्री की इस्तिति समझ सकते हो 今日 पी आर्ती किस्तिती है जिनके पास कुछ की आर्ती किस्तिती अैसी है जिनके पास है चीज है कि ऐस'M कुस्क ताम कब हो जाता है जाल गालना है और फोकेश लिएह से काम करना चालू करेंगे और बढ़िया सा एक ब्यापार बना देंगे उससे अवाओं को दूर कर लेते हैं कुछ क्राइम की तरफ भी चले जाते हैं हर तरीके कटेगरी है क्राइम की तरफ यह वाली कटेगरी जाती है यह नसे में चली जाती है यह कटेगरी नसा में चले जाएंगे विक्षा ब्रित् अब हाव है तो पैसा पैसा नहीं है न सल्यूशन यही तो चीज तो मैं समझाना चाहे रहा हूं सारा खेल बिल पावर का है करने की आपके अंदर इक्छा होनी चाहे बस सब कुछ उपलेबल है सब कुछ उपलब दू सकता हर एक परिष्थिति वाप करना चाहो बस आप नहीं है डाक्टर भीमराम बेट करी उन्होंने क्या किया आपको पता है देश का सम्मिधान बनाया उसके पहले उनकी एजुकेशन देखे परोकी के कंडिशन में थे इस कंडिशन अब हाव यूप थे लेकिन फोकस्ट थे उन्हें पूरे समाच का दृष्टिकोंड ही ब है इकॉनिमी में भी पिएचेडी कर रखी उन्होंने आपको पता वह अर्तिव्योस्था कि कितने बड़े अर्तिसास्ति ही थे वो कानून का ग्यान तो था ही उन्हों एक असधारण व्यक्ति मुश्किल से मिलेगा आज के टाइम पर जो इतना जादा योग्ये हो और ऐसे बहुत सारे लोग ऐसी एक लोग की संख्या नहीं है ऐसी बहुत बड़ी संख्या भी है जो अभावों में रहे और उन्होंने बहु कुछ नहीं हो सकता यह अपनी लाइफ में कुछ नहीं करता है कि आम ब्यक्ति आम आदमी बनके रहे जाए यह अपने आदमी में बहुत बड़ी सा प्लता अपने जिल्दिगे में अर्जित करें या भावानों की दो कटेंगी है दूसरी तरफ जिनके पास उप्लब्धता ह इनकी समस्ते मैं इसी में आ कर पंस रखें दे चीजें अब ने वलाइं नहीं पचरागए यह उसी में चूर हो गया उसी को भोगने लग जाते इसी में हो कि हां ठीक है तो हैं चीजे इनका मन नहीं लेगा इनको शॉपिंग करनी है इनको मूवी देखना है इनको सोना है इ इन सब दोस्त मनाने इनको प्रभाव साली व्यक्ति बनना है अकांच्छा बहुत है लेके और इनके साथ एक चीज है यह डिजिन प्रिंट में रहेंगे अनुशासित रहते हैं यह डेली क्लास देंगे पढ़ेंगे सब कुछ करेंगे पर रेगूलर महिनत नहीं करते हैं सब्सक्राइब करना है लेक वाकि सब कुछ अच्छा है इसका डिस्सिप्लिन पर्सन है हमेशा इस पूल जाते थे हमेशा पढ़ते थे सब कुछ करते थे बट कंप्लीट रेगुलर रभीच बीच में इनके उपलबदता इनके लिए संकड़ बन जाती है दूसरी क्या है उ उसका क्लियर है कि मुझे अपने पैरों में खड़ा होना है अपनी खुद छमता है विक्सित करनी है जो अपलबदता है हो गई है इनके इतनी सारी मिल गई है इनके बोग को छोड़ करके वो फोकस्ट में हो जाए अब इनके लिए चाहिए कौँ या तो कोई गुरु चाहिए एक माता पीता कभी होता है माता पाभी रोल जो है इनके माता पीता सपोर्ट करके इनको कोकंड की तरफ मौर दे और नहीं तो यह रह जाएंगे माता पिता का रोल कम ही रहता है ठीक है सही मांग दर्सन नहीं मिल पाता और P पहले ज़र के इनके माता-पीटा असिक्षित हैं कि माता-पीटा भी इतना नहीं पढ़पाई इनके अभाव युक्त है लिन्द भावना से गरिशित हैं और सिन फ्र होने किले उन्हीं जैंड कि प्सिता लेकर में कुछ ले कुल नहीं भाइन के लाना है इतना एकर देना है language कुल जैसे जाएंगे आधे बन जाएंगे क्योंकि इनको महातु पता यह नहीं कैसे चीजे़ा हुए उनको यह पता है कि 100 रूपय का कर्चा है 100 रूपय आ गें काम हो गया तो यह बड़े बद्लाओं नहीं कर पाई इसमें बड़ा बद्लाओं करेगा एक यह बढ़ा बद्लाओं करेगी और यह जाए झाने सब अप लेबल नहीं रहती है घर में हर चीज अप लेबल रहती है हर्चीज आपके साथ है सब आपके साथ खड़े हुए है खाना भी मिल रहा है सो नभी मिल रहा है अ जो कई बार घर का और जी यूज भी करने लगा जाते हो उन्हीं की बातों से इरिटेट होने लग जाते हो जबकि आपको चाहिए कि आपके मन में क्या होना चाहिए था कि यार कम से कम दो चाल लोग है मुझे कोई दिक्कत हो जाएगी तो ये लोग मेरे साथ खड़े हैं और मेरी पढ़ाई से आप खटोगे नहीं फिर अब मुद हमेशा कमी ही दिखेगी घर के लोग को आप रिष्टे थोड़ न बदल सकते हो तो रिलेशन मैनेजमेंट आपके पास आना चाहिए कैसे आप रिष्टों को मैनेज करते हो अब ने फिर आपको रिष्टे बुरे नहीं लगे जब आप रिष्टों को एक बार समझ जाते हो तो रिष्टे आपको सही लगें जो रिष्टा है जिसकी जो वो है वो उसी प्रवत्ती के हिसाब से काम करें और आपके उमीदें अलग होती है रिष्टों की बनावट अलग होती है यह समस्य है बताओ यही हो रहा है जिन्दगी में